हेलो जहें दोस्तों मेरा हुल सिंग रॉल वाई फैस्टिटी में आपका हर्दिक स्वागत और अभिनेंदन करता हूँ दोस्तों आज हम उत्तर प्रतिस अधनस सिवा चेह नयोग जो आपका 223 दिसंबर को ग्राम पंचायत रतकारी ग्राम भी कास रतकारी और समाज कल्यान प आपका समान अध्यन से कोशन पूछा जाएगा तो मित्रो उसी संबंद में हम आपके लिए हिंदी के टॉप टम्टी और कोशन लेकर के हाजी रुच के हैं आप इसको सॉल्व करिए और देखिए खुद का आप आकलन करिए कि आप कितना तयार हैं 22 और 13 दिसंबर को होने व जितना आता हो उतना ही अटेम्ट करें है ना क्योंकि जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आपके वन हाप मार्किंग है मित्रो तो थोड़ा सतर खोकर आपको कोशन का एंसर देना होगा आपको जो कोशन का एंसर आवे वही आप एंसर दीजिए अन्था उसको छोड़ है ना तो उसकी सुरुआत इस वीडियो के साथ में ही हम लोग कर लेते हैं आपको जितने कोशन आए उसको सॉल्व करिए हाँ आपको लोगे कि ये कोशन सही हो सकते हैं और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि हमने इतने अटेम्ट किये थे और हमारे इतने कोशन सही सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली हर सूचना जो कि उत्ता प्रदिस अद्द सिवा चैन आयोक के संबन्द में हो आप तक हम पहुचा सके और बैतर से बैतर सब्जेक्ट मेंटेरियल जो कि आपके आगामी आने वालो एक्जाम के लिए बेहत दिश्टी को आपके बेहत मह हो वो कोशन भी हम आप तक पहुचा सके ठीक है मित्रों अब सीधे सीधे हम बढ़ते हैं बिना समय का नुक्षान के हुए अपने प्रैक्टिस चैट के तरफ कोशन के तरफ तो मित्रों देख सकते हैं आपके इस खीन पर पहला कोशन है जी हाँ हल्दी का तत्सम रूप है आपके पास चार आपसन है A. हरिद्र, B. हल्द, C. हरिद्र, D. हल्द क्या हो सकता है मित्रो इसमें? सुचिए और मार सॉल्व करिए चलिए हो गया देखते है मित्रो हल्दी का जो तत्सम रूप है मित्रो इसमें आपसर नमबर है हरिद्रा ठीक है न? हलिद्रा जो है हल्दी का तत्सम जूप है अब बढ़ते हैं से स्टोड़ी में अगले कोशन की दरफ हम लोग निमलिखित में तत्सम सब्द कौन सा है ठीक ना आपके पास चार आपसन A. पीठ B. भाप C. दिवस D. जिलमिल क्या हो सकता है मित्रो सोचिए सॉल्व करिए इसको जिया आपसन नमबर C. दिवस तत्सम सब्दे बाकी तीन सब्द जो है आपके उत्तत्सम है ठीक है अब बढ़ते हैं अगले कोशन की दरफ कोशन नमबर तीन पंकज सब्द है क्या है आपसन आपके पास चार अबलेबल है A. रूड B. योगरूड C. योगिक D. संकर क्या हो सकते है मित्रो सॉल्व करिए इसको जी यहां आपसन नमबर B. योगरूड सब्द है पंकज एक योगरूड सब्द है अगर दोनों को अलग लग कर दिया जाते है इसका दोनों का इसमें से कोई किसी पकार का अर्थ नहीं निकलेगा अब बढ़ते हैं अगले कोशन के तरफ कोशन नमबर चार आपके समच निम जी यहां आपसन नमबर D. तेल ततभो सब्द है बाकी सब क्या है तत्सम सब्द है अब बढ़ते हैं अगले कोशन के तरफ कोशन नमबर पांच आपके लिए है गमला जो सब्द है यह क्या है आपके पास चार आपसन है भिदेशी सब्द है आपसन नमबर B. तत्सम है आप आपसर नमबर D संकर क्या है मित्रो सोचिए बताइए ठीक ना इसका जो है आपसर नमबर A होगा विदेसी गमला जो सब्द है एक विदेसी सब्द है ठीक है अब बढ़ते हैं हम अगले कोशन की तरफ कोशन नमबर 6 आपके समझ है नेमलखित में संकर सब्द कौन सा है देख स सकते हैं आप A सच्वाले B छेड़ छाड़ C टिकट घर D खीर तो क्या हो सकता है सुचिए ठीक है मित्रो आपसर नमबर C टिकट घर टिकट घर जो है संकर सब्द है अच्छा संकर सब्द आप लोग जानते होंगे मित्रों लेकिन मैं थोड़ा आपको होता था हूँ जो दो भासाओं के सब्द हों टिकट जैसा देख सकते हैं आप ये अंग्रिजी सब्द है और घर क्या है हिंदी सब्द है तीन दोनों के मिल करके जो है दो भासाओं के सब्द है ये तिने हम संकर सब्द दिकाते हैं तो आपसर नमबर C आपका टिकट घर जो होगा संकर सब्द है अगला कोस्टन आपके लिए कोस्टन नमबर साथ देख सकते हैं, अंग्रेज किस भासा का सब्द है, आपके पास चाला अपसटने, A. अर्बी, B. फार्सी, C. पुर्टगाली, D. फ्रेंच, तो क्या हो सकता है मित्रो, सोचिए इसको, आपसर नमबर D. फ्रेंच, ठिकना, अंग्रेज जो सब्द है ये फ्रेंच भासा से लिया गया है, ठिकना, अब बढ़ते हैं, अगले कोस्टन की तरब, कोस्टन नमबर 8 आगया आपके लिए, ये जी हाँ, फिल इंदा ब्लैंक से संबंधित कोस्टन है आपके लिए में तो कोस्टन नमबर 8 है आपके लिए, दे सकते हैं, रिक तस्तान के लिए उप्रिक्त विकलप का हैशायन कीजिए, आपके पिता, सोचिएगा मित्रो, और अच्छी तरीके से आप एंसर दीजिए, आपके पिता के निधन का समाचार सुनकर हुआ, तो जो फिल इंदा ब्लैंक स है, उसको आपको जो फिल करना है, ब्लैंक में क्या भरा जाएगा, आपके पास चार आपसने में तो देख सकते हैं, आपसन नमबर A, खेद, आपसन नमबर B, दुख, आपसन नमबर C, छोब, आपसन नमबर D, क्लेस, तो क्या हो सकता है, सोचिए ज़रा, तीना इसमें क्या हो सकता है option number B दुख ठीक ना आपके पिता के निधन का समाचार सुन कर दुख हुआ ठीक ना अब बढ़ते हैं अगले कोशन की तरब तुलसी का सेवन स्वास के लिए है ब्लैंग ठीक ना तुलसी का सेवन स्वास के लिए ब्लैंग है चार आपसन आपके पास A लाबदायक, B उपियोगी, C हितकारी, D गुडवान तो क्या हो सकता है मित्रो इसमें सोचिए आपसन नमबर A लाबदायक, तुलसी का सेवन स्वास के लिए क्या है लाबदायक है चलिए इसी स्वास के बढ़ते हैं अगले कोशन के तरब, कोशन नमबर 10 आपके समचा गया स्कीन पर देख सकते हैं आप ब्लैंक, मनुस की सौभाविक प्रविर्ती है आपके पास चार आपसन A शौंदर, B शोग, C चन्चलता, D कलमठता, सोचिए और बताइए तो इसमें होगा आपका आपसन नमबर C, चन्चलता, तिकना दस का आपसन नमबर C, चन्चलता चन्चलता मनुस की सौभाविक प्रविर्ती है गिरावा नमबर कोचन आगया आपके स्कीन पर मित्रो देख सकते हैं आप हमें अपने देश पर ब्लैंक है चार आपसन आपके समझ A मान, B घमन, C आंकार, D गर्व तो क्या हो सकता है मित्रो, सोचिए तो 11 का आपसन नमबर D, गर्व हमें अपने देश पर गर्व है अब बढ़ते हैं अगले कोचन की तरफ तो देख सकते हैं 12 नमबर कोचन महान व्यक्तियों की उपलब्दियों में नारी क्या ब्लैंक का योग अवश्य होता है तो आपके पास चार आपसन हैं तिन चार में से कौन सा सबसे उप्यक्ट होगा इस ब्लैंक में भढ़ने से कि यह जो पूरा पूरा लाइन है वाक कहे सबसे सुटेबल कौन सा आपसन हो सकता है सुचिए 12 का इसमें से जो होगा आपसन नमबर B प्रेंड़ा महान ब्यक्तियों की उपलबदियों में नारी की प्रेंड़ा का योग आवश्य होता है सबसे उचित आपका आपसन नमबर B प्रेंड़ा अब बढ़ते हैं कोसन नमबर 13 के तरब स्वारी जी हाँ ओन वर्ट सुट्टूसन जे कोसन आपके समझ हो गया जी हाँ कोसन नमबर 13 सुट्टूसन जिसकी पतनी मर गई हो उस पुरूस को क्या कहते हैं आपके पास चार आपसन है A. बिधुर B. पुष्चल C. शवभाग गिविहीन D. बिधवा तो आपके पास चार आपसन है सोचिए तो आपका आपसन नमबर A. बिधुर होगा जिसकी पतनी मर गई हो उस पुरूस को हम लोग बिधुर के नाम से जानते हैं देगे ना चलिए इसी सोड़ने बढ़ते हैं कोसन नमबर 14 के तरफ हम लोग आप दे सकते हैं आप जो परमाड से सिद्ध ना किया जा सके आपके पास चार आपसन है A. जनसुरुती B. क्योद्वनती C. अप्रमे D. आपरमाडिक क्या हो सकता है सोचिए चार आपसन आपके समच है तो मित्रो इसमें जो आपका हो सकता है आपसन नमबर C. आपरमे जो परमाड से सिद्ध ना किया जा सके उसे हम एक सब्द में बोलते हैं आपरमे चलिए बढ़ते अगले कोशन की तरफ कोशन नमबर 15 आपके समच अधिक बोलने वाला होता है आपके पास चार आपसन है A. गप्पी B. कटुहासी C. मित्भासी D. वचाल क्या हो सकता है मित्रो सोचे अधिक बोलने वाले को एक सब्द में बोला जाता है क्या वचाल आपसन नमबर D. वचाल पंदरा का आपसन नमबर D. वचाल अधिक बोलने वाले को हम एक सब्द में बोलते हैं क्या वचाल चलिए बढ़ते हैं अगले कोश्चन की तरफ कोश्चन नमबर 16 आपके समझ आ गया है देख सकते हैं स्क्रीन पर दूसरों से आगे बढ़नी की इच्छा कहलाती है आपके पास चार आपसन अब लेवल हैं A. इस्या B. परतियस परधा C. दुष D. परतियोगिता क्या हो सकता है मित्रो सोचिए आपसन नमबर B. ठीक ना परतियस परधा दूसरों से आगे बढ़नी की इच्छा परतियस परधा कहलाती है 16 का आपसन नमबर B परतियस परधा चलिए इसी से आगे बढ़नी कोशन की तरफ हम लोग कोशन नमबर 17 आपके समच गद्य पद्य शे मिस्रित रचना को कहते हैं आपके पास चार आपसन A. चूलिका B. अंतराचना C. चमपू D. अनुरचना तो क्या होगा मित्रो गद्य और पद्य से मिस्रित रचना को क्या कहते हैं हम लोग सूचिए आपसन नमबर C. चमपू तेकना मित्रो आपसन नमबर C. चमपू गद्य पद्य से जो रचना मिस्रित होती है वनती है उसे हम क्या बोलते हैं? चमपू तो 17 का आपसर नमबर आपका क्या होगा C अब बढ़ते हैं अगले कोशन की तरब जी यहां यह संद बिच्छेट से कोशन आपके समझ चेमित रो जी यहां देख सकते हैं यह संद बिच्छेट से संबंधित कोशन आपके लिए है तो कोशन नमबर 18 है देश सकते हैं आपके स्कीन पर है समवाद ठीक ना समवाद जो सब्द है इसका सही संदिविछेत क्या हो सकता है आपके पास चार आपसन है आपसन नमबर A सन पलस वाद आपसन नमबर B सुम पलस वाद आपसन नमबर C सह पलस वाद या option number D sum plus what तो सोचिए और टिक करिए तो मित्रो इश में होगा आपका option number D ठीक ना संबाद का जो संद भी छेथ होगा sum plus what ठीक ना और ये किस पकार का संद है संबाद अगर जो सब्द है ये पूछा जाए ये किस पकार का संद है तो क्या होगा ये बेंजन संद है ठीक ना ये बेंजन सब्द है या देख सकते हैं आप मा जो सब्द है मेल या याराला वा जिदा कि आप लोग जानते होंगे सा, खटी सा, छोटा सा, हा सा से हो तो मा सदेव अनुसार ही होता है ठीक ना तो जो sum पलस वाद है ये आपका कौन सा संद है बेंजन संद है चलिए अब इसी स्क्राणी बढ़ते हैं हम लोग अगले कोशन के तरफ, कोशन नमबर 19 प्रतेक प्रतेक का सही संद बेच्छेत क्या हो सकता है, आपके पात चार आपसन है, आपसन नमबर A प्रते पलस एक आपसन नमबर B प्रते पलस एक आपसन नमबर C प्रते पलस एक आपसन नमबर D प्रते पलस एक तो क्या हो सकता है, मित्रो, सोचिए आप आपसन नमबर A ठीक है ना, 19 का आपसन नमबर A प्रतेक का जो संद बेच्छेत होगा प्रत्य पलस एक अच्छा वहीं बात किया जब प्रत्य एक का जो ये किस प्रकार का संद है मित्रो ये अभी आपके दिमाग में चल लाओगा तो प्रत्य जो संद है स्वारी ये यड़ संद है तेकना प्रत्य एक जो है जिसका संद बिच्छेद प्रति पलस एक है वो यड़ संद है यड़ संद कैसे है इसला कि आप लोग जानते होंगे मित्रो जहाँ पर E पलस तिक ना E पलस AI वहाँ पर क्या होता है यड़ संद होता है जहाँ पर छोटी बड़ी के साथ में क्या जाए AI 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 तो इन सब सब्दों से जो मलके बनते हैं उन्हें हम क्या काते हैं यड़ संद E के साथ में और U के साथ में ठीक ना तो परते एक जो है आपका यड़ संद है अब बढ़ते हम अगले कोशन की तरफ कोशन नमबर 20 आपके समझ पवन पवन का संद बिछेथ करिए आपके पास चार आपसन है आपसन नमबर A पसन नमबर B प सन नौ आपसन नंबर C पोपलस अन आपसन नमबर D पोपलस अवन, तो क्या हो सकता है मित्रोग, सोचे आप, आपसर नमबर C, ठीके ना, पावन का जो संद बिच्छेत होगा, आपसर नमबर C, पो पलस अण, बराबर क्या होता है, पावन, अच्छा ये भी दिमाग में चलोगा, किस प्रकार की संद है, तो जो पावन है सब्द दोस्तो ये सब्द आपका आयाद संद है, ठीक ना, जहां पर A, A, O, O, सोरो का मेल, दूसरे सोरो सो हो, A का A हो जाता है, और A का A हो जाता है, वहीं O का क्या हो जाता है, O हो जाता है, तथा O का O के रूप में परिवर्तन हो जाता है, ठीक ना, तो पावन जो है आपका एक आयाद सं संद है और इसका संद बिच्छेत क्या होता है पोपलस अन अब चलिए बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ और इस वीडियो का लाश्ट कोशन आपके लिए संद से ही सम्मंधित है मित्रों देख सकते हैं एक ही जात के लग और दीर्ग स्वरों को मिलकर दीर घो जाना किसे और आप्षन है देख सकते हैं इसकीन पर आपके आप्षन नंबर A, Gुड्शन ऑप्षन नंबर B, बर्दी छन आप्षन दीर्ग सन आप्षन, तो इसमें क्या होसकता है मित्रों अगर आप संद के बारे में पढ़े होंगे तो बता सकते हैं सुचिए आप्षन नंबर B, ट और लेंदी है ये समझाना पड़ेगा आपको तो खैर चलिए कोई बात नहीं आप इसके संबंद में अपने सब्जेक्ट मैटेरियल से अध्यान कर सकते हैं कि क्या लोग और दीगुसर होता है तो मित्रो आपके लिए ग्राम पंचाई रथकारी के जो 22 दिसंबर को एक्जाम बड़क्ट के हैं हमारे इतने कोसेन सही है ठीक है तो हम फिर मिलते हैं आप से नेक्श्ट वीडियो में किसी और इंपॉर्टन सब्जेक्ट पे चैया आपका तरक सकती हो या फिर समानष धन कर समिंद्ध मैं या फिर ते 203 दिसंबर को प्रस्तावी थे जो ग्राम जो आपको अच्छा लगा हो तो पिलिज इसे लाइक जोर करिए और ज्यादा से ज्यादा इसे सेयर करिए ताकि हर कंडिडिट जिसको 2230 दिसम्मर को गराम परचायतकारी और गराम विकास अधिकारी का अग्जाम देना है उन सभी कंडिडिट तक एक और सर्थ पहुंच